बढ़ेंगे अगली खबार के और फैदबाद के सिविल अस्पतार बाश्रा खान में आने वाले हिर्दे के मरीज जहां हरियाना और केंस सरकार की योजनाओं का लाब लेकर मुफ्त इलाज करा रहे हैं तो वहीं बाश्रा खान अस्पतार में पीपीपी मोट पर चल रहे हार् दॉक्ट्रों ने केवल 4 मिनट 12 सेकिंड में एक हार्ट अटेक के मरीज की जान बचा कर उसे नया जीवन देने में सफलता हासिल की नया जीवन पाने के बाद मरीज और उसके परीजन हर्याना सरकार भारत सरकार की योजना को जीवन दायनी बता रहे हैं इलाज करा रहे मरी की जो और उसके परीजनों का मानना है कि सरकार अस्पतार में चल रहे हार्ट सेंटर में रिकॉर्ड टाइमिंग में एंजियोप्लास्टी की ज़ा रही है जो अन्य अस्पतालों के लिए मिसाल है मैं इस सफल ऑप्रेशन को अंजाम देकर मरीज की जान बचाने वाले डॉक कि अचनक लेफ्ट हैंड में और चेस्ट में थोड़ा सा पेन हुआ था तो हम डबवा रहते हैं किसी तरह से यहां पर आयाउटों मैं रियां आती बस डॉक्साप को बीडी में चेक करवाया तो उन्होंने जैसी मुझे चेक कर रहे हैं उसी दौरान में स्टूल से गिर गय तो मतलब बाद में बता रहे थे सभी मिलने वाले प्रोडोसी जो भी आसपास मेरे बैडों पे हैं मेरी मदर मेरी वाइफ यह सभी लोग बता रहे थे कि मतलब उस टाइम आपको होस्त भी नहीं था आंके ऊपर चड़गी थी और डॉक्ट साब में बस इतना अक्शन लिया कर दिया कि 15 मिनट में मैं अपनी फैमली को पहचान रहा था पैसे कितने लिया पैसे नहीं लिया सरम से कुछ भी अच्छा अजी वह सरमार पास कुछ काड़ वार्ट से बने वह था जुश्मान पगेरा और बीपेल काड़ की रो मत बचाने वाला पाकवाने में पहले कर रह हूँ मेरी बेटी गई परची बनवाने के लिए नीचे आधर काड़ की मैं ही थी अकेली कम से कम 20 लोग मेरे को समझा रहे हैं पूरी लेडिस है सिस्टर है डॉक्टर नी देरी के चलते बिल्कुल जान चाह सकती थी मैं ही कह रहा हूँ कि अगर मेरी ओपीडी में ना गिरत है हमारे हाट सेंटर के भार गेट से बाहर गिरता जो समय उसका लगता अंदर आने तक वो उसके लिए हो सकता है जानलेवा साबित होता और वो बच्छी ना पाता अभी वालीवूड के बड़े सितारे थे क्या नहीं है प्रोडिसर भी थे सतीश कौशिक जी उनका भी हाट तब तक उनको डॉक्टरों ने डेट डिकलियर कर दिया मेरा भी मानना यही है कि शायद उनको हार्ट अटैक था और शायद कुछ ऐसे ही वीटी वगरा रहा होगा जिसके चलते उनकी डेट हुई है मेरा यही मानना है कि जंग एज में सब बहुत जादा कॉमन रहता है बहुत एक